हेलो स्टूडेंट्स, प्रीवियस वीडियो में हमने डिस्कस करना शुरू किया था law of conservation of kinetic energy under Galilean transformation, यानी कि गैलीलियन रूपांतरण के अंतर्गत गतिज ऊर्जा संरक्षण का नियम। ठीक है, और इसमें हमने क्या-क्या बातें की थी वो एक बार मैं आपको थोड़ा सा समरी बता देती हूँ उसकी। देखो, हमने लिया था एस फ्रेम में हमने दो कण लिए थे एम वन एम टू, उनके बीच में टक्कर हो रही है। तो टक्कर से पहले यानी कि बिफोर कोलिजन उसकी उनकी वेलोसिटीज़ क्या है, U one U two, after collision V one V two है। तो इस एस फ्रेम में जो आपका जो कंजर्वेशन है एनर्जी का, वो कंजर्वेशन लागू होता है, इसलिए टक्कर से पहले की कुल ऊर्जा टक्कर के बाद की कुल ऊर्जा के बराबर होगी। ठीक है, इसलिए हमने बता दिया था कि टोटल एनर्जी बिफोर कोलिजन कितनी होगी दोनों पार्टिकल्स की, और आफ्टर कोलिजन कितनी होगी। इसमें एक क्यू फैक्टर मैंने ऐड किया है, that is the heat energy और दी ट्रांसफर्ड ट्रांसफॉर्म्ड एनर्जी। अब वो ट्रांसफॉर्म्ड एनर्जी साउंड एनर्जी भी हो सकती है, that may be heat energy, इसलिए मैंने स्पेशली हीट एनर्जी नहीं लिखा और मैंने उसको ट्रांसफॉर्म्ड एनर्जी या रूपांतरित ऊर्जा लिखा है। समझ में आ गई किस तरीके से ये क्यू फैक्टर आया है, वो भी मैंने आपको कल समझा दिया था। ठीक है, अब इसके बाद जो है हमने कहा था कि एस डैश फ्रेम में गैलीलियन रूपांतरण के अंतर्गत गतिज ऊर्जा संरक्षित रहती है या नहीं रहती है, वो हमें ज्ञात करना है। मतलब एस में लागू होती है, एस डैश में हम लोगों को सिद्ध करना है। तो हमने क्या किया, एक दूसरा फ्रेम लिया एस डैश, जो कि पहले फ्रेम एस के रेस्पेक्ट में कांस्टेंट वेग वी से गति कर रहा है। ठीक है, जिसमें उस एस डैश फ्रेम में टक्कर से पहले कणों के जो वेग हैं वो U one dash U two dash है और टक्कर के बाद कणों के वेग V one dash V two dash है। ठीक है, तो हमने बता दिया कि टोटल एनर्जी बिफोर कोलिजन यानी कि टक्कर से पहले कुल ऊर्जा कितनी होगी इक्वेशन टू से, और कुल ऊर्जा टक्कर के बाद कितनी होगी थ्री से। हमें सिद्ध क्या करना है, हमें सिद्ध करना है कि टू और थ्री बराबर होंगी, तभी तो हम कहेंगे कि अगर एस फ्रेम में गतिज ऊर्जा संरक्षण लागू होता है तो एस डैश फ्रेम में भी लागू होगा, और लागू कब होगा, जब टू और थ्री इक्वल हो जाएंगे। ठीक है, इसके लिए हमने क्या यूज़ की, हमने यूज़ की, हमने वेलोसिटी की गैलीलियन ट्रांसफॉर्मेशन इक्वेशन यूज़ की। ये होती है, ये जनरल फॉर्म है वेलोसिटी की जो गैलीलियन ट्रांसफॉर्मेशन इक्वेशन है ये उसकी जनरल फॉर्म है। हमने उसको कन्वर्ट किया हमारे अकॉर्डिंग, क्योंकि हमारे पास दो अलग-अलग पार्टिकल्स हैं, पार्टिकल्स हैं टक्कर से पहले भी और टक्कर के बाद भी। ठीक है, तो टक्कर से पहले जो वेग है you one you to उनको मैंने गैलीलियन ट्रांसफॉर्मेशन की फॉर्म में लिख लिया, और जो टक्कर के बाद वेग है V one dash V one V two उनको भी मैंने गैलीलियन ट्रांसफॉर्मेशन की फॉर्म में लिख लिया। ठीक है, ये मैंने ऐसे लिखा है वी को लेकर के इधर प्लस में लिख करके, तो यहाँ से मुझे क्या मिलेगा, ये एस फ्रेम में वेग है और ये एस डैश फ्रेम है। एस फ्रेम में वेग क्या होंगे, you one you to. ठीक है, ये भी एस फ्रेम में वेग है, समझ में आ गई। और ये दोनों वेग जो हैं, ये दोनों आपको जो वेलोसिटीज दिख रही हैं डैश वाली, वो एस डैश फ्रेम में है, समझ में आ गई। जबकि कैपिटल वी क्या है, एस डैश फ्रेम की गति है एस के सापेक्ष। ये अंतर समझना बहुत ज़रूरी है, रट्टाफिकेशन नहीं चलेगा, बार बार मैं बोलती हूँ। हर एक इंडिकेशन आपको समझ में आना चाहिए कि कौन सी चीज़ क्या है। मैं नहीं बताती हूँ कभी टाइम, या मेरे दिमाग में इसे रह जाती है, बताना रह जाता है, तो आप लोग पूछो।
ठीक है, ये होनी चाहिए। हर इंडिकेशन आपको पता होना चाहिए कि कौन किसको बता रहा है, कौन क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, तभी आपको कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। ये नहीं कि ये कोई ए बी सी डी नहीं चल रही यहाँ पे, ए बी सी डी नहीं चल रही, आपको हर चीज़ का मतलब समझना ज़रूरी है कि ये यू वन क्या है, ये you to क्या है, ये you one dash क्या है, ये you to dash क्या है, किसमें किसकी कितनी वेलोसिटी है, ये चीज़ें पता होनी चाहिए। तो इंडिकेशन मेन रोल जो है आपका प्ले करते हैं फिजिक्स में। कई बार हम टीचर बता देते हैं वैसे ही लिख लेते हैं, ठीक है, भरोसा करो टीचर पे, अच्छी चीज़ है, लेकिन थोड़ा बहुत अपने दिमाग के भी तो चलाओ, ठीक है, तो दिमाग को खोल करके पढ़ो, ठीक है। बाकी गलतियां तो देखो टीचर्स से भी हो जाती हैं, तो मुझे एक्सेप्ट करने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है, बट आप में इतना हो तो सही कि मेरी गलतियां पकड़ो, ठीक है। पर अब आज से ये मत करना कि गलतियाँ ही ढूंढो, ठीक है, हमें जो चीज़ें हैं उन पर भरोसा भी करना चाहिए और दिमाग को खोलना चाहिए, ठीक है। चलो, गलत कोई नहीं पढ़ा था टीचर। चलो खैर, हमने क्या किया था फिर, हमें ये जो फोर फाइव सिक्स सेवन जो है, ठीक है, फोर फाइव सिक्स सेवन को मैंने कहाँ रखा, इक्वेशन फर्स्ट में। फर्स्ट कौन सी थी, जो एस फ्रेम में मैंने कंजर्वेशन लगाया था ना, ये रहा, ठीक है। एस फ्रेम में ये जो U one square, U two square, V one square, V two square, इनकी जगह पर मैंने रख दी ये वैल्यूज़, ठीक है। देखो मे-, मेरे को ये इक्वेशन मिल गई। अब मुझे ये स्क्वायर्स खोलने हैं। अब ये स्क्वायर्स सिंपली नहीं खुलेंगे क्योंकि ये वेक्टर्स के स्क्वायर हैं, ये ध्यान रखना। इसलिए मैंने नीचे अलग से बताया है कि दो वेक्टर्स के स्क्वायर्स कैसे खुलेंगे, इस तरीके से खुलेंगे, क्योंकि आप कैसे लिखोगे, बेसिकली आप कैसे लिखोगे इसको, A square plus B square, A का स्क्वायर मतलब ए के मॉड का स्क्वायर है, ये ध्यान रखना, क्योंकि वेक्टर है भाई। देखो बता देती हूँ थोड़ा सा साइड में, किसी भी वेक्टर को शो करने के लिए दो चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है, एक तो उसका मॉड्यूलस, मॉड्यूलस मतलब जो उसके परिमाण को बताए, और एक उसकी डायरेक्शन। सही बात है कि नहीं? जो मॉड्यूलस है वो किस चीज़ को बताता है, मैग्नीट्यूड को। मैग्नीट्यूड मतलब परिमाण, किसी भी सदिश का, भाई सदिश क्या होता है, जो परिमाण के साथ साथ दिशा भी बताए, तो ये तो परिमाण को बताएगा मॉड्यूलस तो, और ए कैप किसको बताएगा, डायरेक्शन को बताएगा। समझ में आ रही है बात आपको? तो यहाँ पर ये जो वेक्टर है, है ना, ये कैसे खुलेगा, जब आप किन्हीं दो वेक्टर्स को साथ में मल्टीप्लाई करते हो, मतलब ए डॉट ए आएगा बेसिकली, है ना। आप सोच रहे होगे कि ए डॉट ए को हमने मॉड ए स्क्वायर कैसे लिखा, सोचना नहीं चाहिए क्योंकि फिर तो आपका ट्वेल्थ का बेसिक बिल्कुल ही ख़राब है अगर आपको ये चीज़ भी नहीं पता तो, ठीक है, फिर तो आपको जाना पड़ेगा वापस ट्वेल्थ में। है भाई, बुरा लग रहा होगा सुनने में, लेकिन ये सच्चाई है क्योंकि हम सब ट्वेल्थ तक रटते हैं, सभी ने रटा है, ठीक है, तुम लोगों ने ज़्यादा रट लिया, हम लोगों ने इतना नहीं रटा, ठीक है। तो ए डॉट ए जो है वो मॉड स्क्वायर इसलिए खुल रहा है क्योंकि किन्हीं भी दो वेक्टर्स का डॉट प्रोडक्ट कैसे खुलता है, ए बी कॉस थीटा, ऐसे तो खोलते हो, लेकिन अगर ये ए डॉट ए ही है तो मैं ए ए कॉस थीटा खोलूंगी, है ना। अगर दो वेक्टर सेम है, इसका मतलब क्या है, दोनों एक ही दिशा में है, ये भी इसी दिशा में, दूसरा भी इसी दिशा में, और दो सेम दिशा में जो होते हैं उनके बीच का एंगल ज़ीरो डिग्री होता है, कॉस ज़ीरो की वैल्यू वन होती है। तो ये जो ए इंटू ए है इसको मैं मॉड ए स्क्वायर ही तो लिखूंगी। आप इसको खोलते कैसे हो, mod A mod B cos theta, यानी कि ये ए और ए जो है ना, ये दोनों सदिश ए और ए के परिमाण है, ठीक है। परिमाण को हम बिना वेक्टर के लिखते हैं या फिर अगर वेक्टर लगाते हैं तो मॉड्यूलस लगाते हैं। आपको याद होगा ये चीज़ आपको ट्वेल्थ में आपके टीचर ने बताई होगी, ठीक है, लेकिन आप लोगों ने ध्यान से नहीं सुनी, ठीक है। तो मॉड ए स्क्वायर, ठीक है, और बी डॉट बी करूंगी मैं, ठीक है, तो मॉड बी स्क्वायर लिखूंगी। किन्हीं भी दो वेक्टर्स के बीच का एंगल सेम होता है, जीरो डिग्री होता है, मतलब सेम का मतलब जीरो डिग्री होता है। ये इस डायरेक्शन में है वेक्टर, दूसरा भी इसी डायरेक्शन में है, ये उंगली वाली जो डायरेक्शन है मेरी, ठीक है, एक ए इसमें है, बी भी इसी में है, तो एंगल जीरो डिग्री होगा ना ऑब्वियसली, ठीक है, ओके। फिर क्या लिखोगे आप, बी डॉट ए लिखोगे, फिर एक आएगा ए डॉट बी, ऐसे खोलोगे ना, बी डॉट ए, फिर एक क्या आएगा, ए डॉट बी आएगा। तो हम ये जानते हैं कि जो स्केलर प्रोडक्ट या जो अदिश गुणन होता है क्रम विनिमय नियम का पालन करता है, ठीक है। तो A dot B B dot A बराबर होगा, इसलिए मैंने इसको टू ए डॉट बी लिखा है। अब ये बेसिक जानकारी आपकी ट्वेल्थ की, उसमें मेरे पाँच मिनट खराब हो गए। चलो आगे चलो। अब मुझे क्या करना है, इसी तर्ज पर मुझे ये सारे स्क्वायर्स जो हैं वो खोलने हैं। समझ में आ गई बात? तो मैं एक एक करके खोल रही हूँ, ध्यान से देखना, अब ज़्यादा बचा नहीं है इस डेरिवेशन में, ठीक है। चलो, देयरफॉर हाफ एम वन, ठीक है, इसको कैसे खोलोगे, U one dash square V square plus two U one dash dot V. यहाँ तो वेक्टर्स नहीं लगेंगे लेकिन यहाँ ज़रूर लगेंगे अगर दोनों के बीच में डॉट है तो, डॉट तो है ही, ठीक है। फिर ऐसे ही बाकी के भी खोल दो, half M two U two dash square plus V square plus two U two dash dot V, ठीक है, is equals to, इधर ही लिख देती हूँ, हाफ एम वन, ठीक है, क्या आएगा, V one dash square plus V square plus two V one dash dot V plus half M two, ठीक है, V two dash square plus V square plus two V two dash dot V. सही बात है ये, हम्म, थोड़ा छोटा छोटा लिखना पड़ा। चलो अब जो है, अब आपके काटने पीटने की बारी है, मतलब इनको वेरिएबल्स को, ठीक है। चलो तो कैसे करोगे है भाई, क्या क्या कट रहा है आपको, क्या क्या दिख रहा है ऐसा जो कट रहा है। देखो अब ऐसे खोलने नहीं है, इतनी सारी टर्म्स आ जाएगी, कंफ्यूज हो जाओगे। ऐसे बच्चों वाले काम नहीं कर रहे हैं अब आपको कि भाई एक एक टर्म को मल्टीप्लाई, देखो इसी से तीन मिलेंगे, इससे तीन मिलेंगे, छः इधर और छः इधर, बारह टर्म्स हो जाएंगी, खुद ही भूल जाओगे, खुद को समझ में नहीं आएगा क्या काटना है क्या नहीं काटना। अरे भाई कॉमन सेंस लगाओ ना, half M one V square है ना, यहाँ पे half M two V square, ठीक है, ऐसे ही इधर भी आ रहा है half M one V square और इधर भी आएगा half M two capital V square, capital वालों की बात कर रही हूँ मैं, सारे कटेंगे।
ये half M one capital V square इस half M one capital V square से कैंसिल, ये वाला half M M two V square, sorry ये half M two V square से कैंसिल, तो कैंसिल तो कैंसिल। इसके बाद बचेंगे क्या क्या, half M one U one dash square plus, multiply करो टू से टू कट जाएगा, M one U one dash है ना ये वी, ठीक है। इधर से क्या बचेगा, half M two U two dash square और टू से टू कट जाएगा, मल्टीप्लाई कर रही हूँ मतलब अब मैं, ठीक है। साथ में क्या आएगा, M two U two dash dot V, ठीक है। चलो इधर क्या आएगा, is equals to half M one V one dash square plus, साथ में क्या आएगा, टू से टू कट जाएगा और क्या आएगा, एम वन और V one dash dot V, और क्या आएगा, half M two V two dash square plus M two V two dash dot V. Multiply कर दिया ना इसको अंदर में। अब देखो जो डैश डैश वाले ना, मतलब ये जो है हाफ हाफ वाले टर्म्स उनको साथ में रखो, तो half M one U one dash square half M two U two dash square साथ में रखा मैंने। और देखो इधर ये जो आपका ये दो टर्म है, एक ये वाली और एक ये वाली, क्या मैं इनको ऐसे लिख दूँ क्या, ध्यान से देखना, M one U one dash plus M two U two dash dot V, ऐसे लिखने में कोई दिक्कत थोड़ी है भाई, अरे भाई कोई दिक्कत थोड़ी है, बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। इनके ऊपर भी वेक्टर्स हैं, ठीक है, लगा लिया करो। देखो मेरे से रह जाते हैं कराते कराते, तो आप लोग लगा लिया करो। ऐसे ही इधर इन दोनों टर्म्स को साथ में लिख लो, M two V two dash square साथ में लिख लिया। ऐसे ही ये जो दो टर्म है, ये एक ये वाली और एक ये वाली, इनको कैसे लिख सकती हूँ मैं, M one V one dash M two V two dash dot V. अब मैंने ऐसे क्यों लिखे, उसका कारण है, ये दिखने में कुछ लग रहा है क्या ऐसा मैंने कुछ देखा है कहीं, ये टर्म ब्रैकेट की और ये टर्म ब्रैकेट की कहीं देखी है क्या आपने? अरे भाई बिल्कुल देखी है, जहाँ हमने कंजर्वेशन ऑफ लीनियर मोमेंटम पढ़ा था, तो कंजर्वेशन ऑफ लीनियर मोमेंटम में पढ़ा था कि एस डैश फ्रेम में भी संवेग संरक्षित रहता है, यानी कि टक्कर से पहले का कुल संवेग टक्कर के बाद के कुल संवेग के बराबर होता है। टक्कर से पहले का कुल संवेग एस डैश फ्रेम में इतना ही तो था, और टक्कर के बाद कितना था, इतना ही तो था, दोनों बराबर है। और ये ऑलरेडी we we तो बराबर ही है, तो हम यहाँ लिखेंगे नंबर, नंबर कितना डालूँ, तीन ही हुआ है अब तक तो, है ना। चलो इसको डाल देते हैं अपन चार। तो हम क्या लिखेंगे, since according to conservation of momentum, conservation of momentum, total momentum before collision, before collision is equal to after collision in S dash frame, ठीक है। Therefore M one U one dash plus M two U two dash is equals to M one V one dash plus M two V two dash, ठीक है। तो इसका मतलब ये दो टर्म एक दूसरे से कैंसिल हो जाएँगे, ये इसके बराबर है, वी वी तो ऑलरेडी बराबर है, तो ये दोनों टर्म्स कैंसिल। देयरफॉर क्या बचा मेरे पास, केवल half M one U one dash square plus half M two U two dash square is equals to half M one V one dash square plus half M two V two dash. ये क्या है, सिद्ध हो गया। यही तो हमें सिद्ध करना था, यही तो सिद्ध करना था हमें, हमें यही तो बताना था कि इक्वेशन टू और थ्री बराबर होनी चाहिए, कर तो दी बराबर, टू और थ्री इक्वल। इसका मतलब क्या हो गया कि एस फ्रेम में अगर गतिज ऊर्जा संरक्षित है तो एस डैश में भी संरक्षित होगी। दोनों ही टॉपिक बड़े इंटरेस्टिंग हैं, सिंपल हैं और आते भी हैं एग्जाम में, अल्टरनेटिवली और कई बार लगातार भी आ जाते हैं। दोनों ही टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बाद में मेरे से मत पूछा करो कौन सी चीज़ इंपॉर्टेंट है, जो चीज़ पढ़ाती जाती हूँ मैं हैंड टू हैंड बता देती हूँ कि कौन सी चीज़ इंपॉर्टेंट है, किस पे आपको ज़्यादा ध्यान देना है। ध्यान तो सभी पे देना है, किस पे ज़्यादा ध्यान देना है वो मैं पहले ही बता देती हूँ, क्योंकि कई बच्चे मेरे से बाद में पूछते हैं मैडम इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बता दो, तो भाई बताने की ज़रूरत ही नहीं है, मैं टॉपिक ऑलरेडी बता चुकी होती हूँ। इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस उसमें से आ जाएंगे जैसे आएंगे, पर आपको कंसेप्ट और टॉपिक क्लियर होने चाहिए, ठीक है। तो हम क्या लिखेंगे, therefore it is proved that, it is proved that kinetic energy, or you can say only energy, kinetic energy is conserved under the Galilean transformation, यानी कि गैलीलियन रूपांतरण के अंतर्गत गतिज ऊर्जा संरक्षित रहती है, यह सिद्ध होता है। बात समझ में आ गई? तो ये टॉपिक आपका कंप्लीट। कल हम शुरू करेंगे इसी में नेक्स्ट पॉइंट। अब तक हमारे, अ, सात पॉइंट हो गए हैं, है ना, गतिज ऊर्जा तक के। कल हम पढ़ेंगे न्यूटोनियन रिलेटिविटी, यानी कि न्यूटनी आपेक्षिकता, और उसी में हम पढ़ेंगे, उसी के बाद आगे पढ़ेंगे नाइन्थ, अ, पॉइंट में इनवेरिएंस ऑफ न्यूटन्स लॉ, न्यूटन के नियमों की निश्चयता, जो मैंने आपको बोला था पहले भी कि न्यूटन के नियम मैं डिटेल में करवाऊंगी, तो वो अब यहाँ करेंगे हम अंडर दी गैलीलियन ट्रांसफॉर्मेशन, ठीक है। तो दो, दो चीज़ें बची हैं आपकी, न्यूटोनियन रिलेटिविटी और इनवेरिएंस ऑफ न्यूटन्स लॉ, यानी कि न्यूटन के नियमों की निश्चयता, ठीक है। चलो मिलते हैं in our next video. Thank you.